अस्सलाम गुड मॉर्निंग विद्यार्थी मित्रों। जनाब कुतुबुद्दीन मुअल्लिम बॉयज़ प्राइमरी स्कूल कक्षा छः के विद्यार्थियों का मैं ऑनलाइन शिक्षा में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज का विषय हिंदी विषयांग है निबंध लेखन। निबंध लेखन की कापी में आपको कहानी लेखन लिखनी है। दिनांक सत्ताईस एक दो हज़ार इक्कीस। विद्यार्थी मित्रों, अनुक्रमणिका में आपको लिखना है क्रम तीन। क्रम तीन। आगे हमने देखे पत्र लेखन नंबर एक, नंबर दो महात्मा गांधी और नंबर तीसरा यह आएगा नंबर तीन विषय में आएगा कहानी लेखन। दिनांक सत्ताईस एक इक्कीस। तो चलो विद्यार्थी मित्रों, हम कहानी देखेंगे। कहानी देखने से पहले उसके हम कहानी के मुद्दे आने उसकी रूपरेखा पढ़ेंगे। एक जंगल जंगल में तालाब तालाब के किनारे चार मित्र, कौवा, हिरन, चूहा और कछुआ। घूमते घूमते हिरण का शिकारी के जाल में फंसना, किरण का हिरण का मित्रों को आवाज़ देना, कौवे का आना, हिरण को फंसा हुआ देखना, चूहे को लेकर आना, जाल को काट कर हिरण को मुक्त करना, कौवे का शिकारी को देखना, हिरण को सावधान करना, हिरण का भागना, हिरण को न देखना, शिकारी को, शिकारी का गुस्से होना, कछुए को थैली में ले जाना, कछुए का तालाब में सरक जाना, सीख। तो चलो विद्यार्थी मित्रों, हम अब कहानी देखेंगे। कहानी का शीर्षक है सच्चे मित्र। यहाँ पे देखते हो आप, कौवा है, कछुआ है, हिरन है और चूहा। इसका शीर्षक क्या आएगा? सच्चे मित्र। अब आपको यह पैराग्राफ से लिखना है आपको फकरा पढ़ के। एक जंगल था, उसमें एक तालाब के किनारे कौवा, हिरन, चूहा और कछुआ यह चार मित्र रहते थे। एक दिन हिरन घूमते घूमते शिकारी के जाल में फंस गया। कौवा, चूहा और कछुआ कहीं दूर चले गए थे। उसने मित्रों को आवाज़ दी, पर वहाँ कोई नहीं था। कुछ समय के बाद कौवा आया। उसने हिरन को जाल में फंसा हुआ देखा तो बहुत दुखी हुआ। उसने हिरन से कहा, मित्र, चिंता न करो, मैं अभी तुम्हें जाल से मुक्त करता हूँ।
वह उड़ता हुआ चूहे के पास पहुँचा और बोला, चूहा भाई जल्दी चलो, अपना मित्र हिरन शिकारी के जाल में फंस गया है। जाल काटकर उसे तुम ही मुक्त करा सकते हो। ऐसा करो कि तुम मेरी पीठ पर बैठ जाओ तो हम जल्दी पहुँच जाएँगे। कुछ कछुए ने कहा, कौवा ठीक कहता है, तुम दोनों जल्दी जाओ, मैं भी बाद में आता हूँ। कौवा चूहे को अपनी पीठ पर बिठाकर ले आया। चूहे ने धीरे धीरे जाल काट डाला। कौवे ने दूर से शिकारी को आते हुए देखा। उसने हिरन को सावधान किया। हिरन जाल से निकलकर भागा। चूहा पास की झाड़ी में छिप गया। तब तक कछुआ वहाँ पहुँच चुका था। शिकारी के पास थैली थी। हिरण को न पाकर गुस्से में उसने कछुए को पकड़कर थैली में ले जाना चाहा, लेकिन तब तक कछुआ तालाब में सरक गया। शिकारी हाथ मलता रह गया। इस तरह कौवा, हिरण, चूहा और कछुआ कछुआ चारों ने अपनी मित्रता निभाई। अब देखेंगे सीख। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि मुसीबत में सच्चा मित्र ही काम आता है। तो विद्यार्थी मित्रों, ये कहानी की मैं आपको पीडीएफ दूंगी। पीडीएफ में से आपको यह कहानी लिखना है और अनुक्रमणिका मैंने आपको समझाया हिसाब से आपको लिखना है। विद्यार्थी मित्रों, इसमें देखकर जोड़ने में भूल मत करना और अच्छे अक्षर से, सुंदर अक्षर से तुम्हारे यह कहानी निबंध की कॉपी में क्रम तीन उसमें आपको लिखना है। विद्यार्थी मित्रों, आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसके लाइक कीजिए और अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you विद्यार्थी मित्रों।